Hello and welcome friends, welcome to Pharmaveda Gyan. तो AIIMS में जो वैकेंसी निकाली गई है 3000 प्लस वैकेंसी, जिसका कि एग्ज़ाम आपका 18 से लेके 20 दिसंबर तक हो जाएगा। तो सभी पोस्टों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम देखेंगे कैसे रहेंगे। तो टोटल जो पोस्टर रहेंगी, पोस्ट नेम जो रहेगा वो 100 पोस्टर रहने वाली है। लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो रहने वाला है, जनरल जो आपका Syllabus रहेगा वो सेम रहेगा सारी पोस्टों में। मतलब 3000 पोस्टों में जो आपका जनरल Syllabus रहेगा वो सेम रहेगा और जो डोमेन Syllabus है वो आपको अलग देखने को मिलेगा। इसके साथ ही हम बात करेंगे कैसे क्वेश्चंस अभी तक AIIMS ने पूछे हैं, क्या पैटर्न फॉलो किया है, कौन-कौन से AIIMS में कैसे क्वेश्चंस रहे थे, रीजनिंग के क्वेश्चंस कैसे रहे थे, आपके इंटेलिजेंस के कैसे, अवेयरनेस के, जनरल नॉलेज के, करंट अफेयर्स कब तक की पूछी जाती है, जैसे भी हाल ही में एग्जाम जो हुए थे वहाँ करंट अफेयर्स कहाँ तक की पूछी गई थी, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड में कैसे क्वेश्चंस रहते हैं, कंप्रीहेंसिव जो आपका हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज है जो कि 10 नंबर का रहेगा वो किस तरीके से रहेगा। तो 50% वेटेज जो आपका रहेगा वो जनरल सब्जेक्ट का रहेगा जो कि हर एक पोस्ट के लिए रहेगा। मतलब जो 40 क्वेश्चंस आपके रहेंगे वो आपके हर एक पोस्ट के लिए सेम रहने वाले हैं, मतलब सिमिलर पैटर्न आपको देखने को मिलेगा और जो डोमेन रहेगा वो आपको अलग देखने को मिलेगा क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। तो अब हम बात करेंगे कौन-कौन से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड होंगे, इनकी पीडीएफ किस तरीके से प्रोवाइड होगी, कैसे आप लोग एक्सेस कर पाएंगे, कहाँ पे आपको सिर्फ एक क्लिक करने में सारी पीडीएफ जितनी भी AIIMS ने अभी तक एग्जाम कंडक्ट कराए हैं सारे आपको प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। इससे आपको एक तो ये बेनिफिट होगा कि आपका जो जनरल पोर्शन है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। जो 40 मार्क्स के क्वेश्चंस है, मतलब 50% वेटेज आप पूरा स्कोर कर लेंगे, क्योंकि आपकी जो कमांड है AIIMS के जितने क्वेश्चंस हैं सारे आपको मिल जाएंगे सिर्फ एक क्लिक में। तो AIIMS के जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे जेन्युइन क्वेश्चंस रहेंगे, सारे जेन्युइन क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की भी पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाएगी जो एग्जाम कंडक्ट कराया गया था। तो इसमें आप लोग देखें जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग, जितने भी टॉपिक रहेंगे, कंप्यूटर हो गया, इंग्लिश हो गया, तो वो सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जेन्युइन क्वेश्चंस, जितने भी क्वेश्चंस रहेंगे जेन्युइन रहेंगे। ये आपका AIIMS भोपाल का जो कि रिसेंटली अभी आपका 27 नवंबर को इसका एग्ज़ाम कराया गया था, तो ये आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। इसके साथ ही जूनियर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, देखिए ये हमारा ऑफिशियल चैनल है जिसमें कि सारे जेन्युइन क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। ठीक है, तो जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग सारे टॉपिक रहेंगे। इसके बाद असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर, तो ये भी आपकी जो है वैकेंसी रहेगी। इससे पहले जो एग्ज़ाम हुआ था उसका क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं, हॉस्पिटल अटेंडेंट ग्रेड 3 का देख रहे हैं, इसके साथ ही हॉस्पिटल अटेंडेंट का रहेगा। इसके बाद ये भी आपका हॉस्पिटल अटेंडेंट है, ये भी आपका हॉस्पिटल अटेंडेंट है। इसके बाद स्टोर कीपर का हो गया। ठीक है, तो अलग-अलग सेट जो है आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। लैब टेक्नीशियन हो गया, लैब टेक्नीशियन हो गया, इसके साथ ही लैब अटेंडेंट हो गया। इसके बाद जो आपकी आंसर की है ये भी आपका लैब टेक्नीशियन की जो पोस्ट रही थी। फार्मासिस्ट का देख सकते हैं, और इसके साथ यहाँ पे आप फार्मासिस्ट का देख सकते हैं। तो जितने भी एग्ज़ाम रहेंगे सभी में आपको जो जनरल Syllabus है वो देखने को मिलेगा। इसके बाद ये फार्मासिस्ट का है, जिसमें कि आप लोग देखें जीएस का पोर्शन, जो कि बेसिक, जिसमें कि कंप्यूटर के क्वेश्चंस आ जाएंगे, जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आ जाएंगे, जो कि लेटेस्ट आपके 2023 के क्वेश्चंस भी रहेंगे, ठीक है। तो जितने भी एग्जाम रहेंगे, तो ये पूरी पीडीएफ आपको किस तरीके से प्रोवाइड होगी वो हम डिस्कस कर लेते हैं। ये पीडीएफ जो आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, सारे जितने भी आप क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं, ये सारे क्वेश्चन पेपर आप लोगों को जो है एक सिंगल क्लिक में मिलेंगे। तो आप यहाँ पे व्हाट्सअप नंबर देख रहे होंगे, इस नंबर पे आप लोगों को सिर्फ व्हाट्सअप में मैसेज भेजना है कि all previous year question paper आपको चाहिए, जिसमें कि हम आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का जो है एक्सेस प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, इसमें आपको सारे जितने भी एग्जाम अभी तक कंडक्ट कराए गए हैं AIIMS के, और भी क्वेश्चन पेपर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, जैसे कि जूनियर वार्डन का आप देख सकते हैं, जूनियर रिसेप्शन ऑफिसर का देख सकते हैं, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर का देख सकते हैं। तो ये सभी क्वेश्चंस आपको AIIMS के जेन्युइन क्वेश्चंस दिखेंगे। ये आपका जूनियर अकाउंट्स ऑफिसर है, डाटा एंट्री ऑपरेटर है, मेडिकल सोशियो वर्कर का है, इसके बाद हेल्थ एजुकेटर का है, इसके साथ ही मॉड्यूलेटर का है, इसके बाद टीबी का है, ठीक है। तो हेल्थ असिस्टेंट जो आपका रहता है। तो देखिए एक चीज़ आपने कॉमन देखी होगी, जिसमें कि सभी में आपको जो रीजनिंग के क्वेश्चंस हैं, जो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के हैं, तो सभी में जो है सेम पैटर्न देखने को आपको मिल रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे। इसके बाद ये आपका ईसीजी टेक्नीशियन जो पोस्ट रहती है, इसके बाद डाइसेक्शन हॉल अटेंडेंट का आप यहाँ पे देखें, ठीक है। तो थेरेपिस्ट का आप देख सकते हैं, फार्मा केमिस्ट केमिकल एग्जामिनर की पोस्ट देख सकते हैं, योगा इंस्ट्रक्टर का भी आप देख सकते हैं। इसके बाद ही जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर, तो इसमें आप जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग, मतलब इसका जो मेन मोटिव हमारा रहेगा, जो हमारा जनरल पोर्शन है, जो हमारा 40 मार्क्स का जनरल पोर्शन है, उसमें आपके 40 में से 40 मार्क्स आने चाहिए, क्योंकि इससे आपको काफ़ी बेनिफिट होगा, ठीक है। तो डोमेन में तो आप लोग जो सब्जेक्ट रहेगा उसमें आप जितना भी स्कोर करें, लेकिन इसमें आपको पूरा 40 में से 40 मार्क्स जनरल में लाना होगा, ठीक है। तो इस तभी आपका जो है सिलेक्शन हो पाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप देखें डिस्पेंसिंग अटेंडेंट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फिजियोथेरेपिस्ट का आप देख सकते हैं। इसके बाद सीनियर प्रोग्रामर एनालिस्ट का रहेगा, अपर डिवीज़न क्लर्क, ठीक है। तो लोअर डिवीज़न क्लर्क का भी क्वेश्चन पेपर हम इसमें देखेंगे। इस तो कुछ क्वेश्चन पेपर जो है हमसे स्किप हो गए हैं, तो वो भी हम आपको प्रोवाइड कराएंगे, जो कि सारे जो पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाएगी, जो कि AIIMS के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। आपको प्रिपरेशन अभी से कर लेनी है। एग्जामिनेशन जो है आपका 18 से लेके 20 दिसंबर को ऑर्गेनाइज कराया जाएगा। ठीक है, तो आपको ये कैसे प्रोवाइड होगा वो मैंने आपको बता दिया, डिस्क्रिप्शन में सारा जो है डिटेल्स आपको मिल जाएगी। यहाँ पर आपको व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, इस नंबर पे आप लोगों को व्हाट्सअप मैसेज करना है, जिसमें कि जो है लिंक जनरेट होगा, उसमें सारी पीडीएफ जितने भी एग्जामिनेशन रहेंगे AIIMS द्वारा सारे जो है आपको जनरल टॉपिक्स आपको देखने हैं। ठीक है, जो डोमेन रहेगा वो नहीं देखना, मतलब सब्जेक्टिव आपको नहीं देखना, जो जनरल Syllabus रहेगा मतलब जनरल क्वेश्चंस रहेंगे उनको आपको फॉलो अप करना है, उसी हिसाब से आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है। कोई भी अपडेट रहेगा वो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।